और अब इस सरकार ने, इस मोदी सरकार ने, जो अपने आप को मोदी कहता है, बाबा साहब का फॉलोअर है, बाबा साहब का फॉलोअर क्या है? बाबा साहब के पैर की जूती के बराबर भी नहीं है ये। इस मोदी सरकार को, इस भाजपा सरकार को, इस मोदी को उखाड़ कर फेंकना है। राजनीति इनकी पूरी दफन कर देनी है इसी देश में, ताकि इनकी रूह भी निकल के बाहर ना आ सके साथियों। तभी बचेगा समाज, तभी बचेगा देश, नहीं तो कुछ बचने वाला नहीं है साथियों। आपने एक कानून इस देश में बना है, आर्थिक आधार पर सवर्णों के लिए 10% आरक्षण। आर्थिक आधार पर, संविधान में कहीं भी आर्थिक आधार पर आरक्षण की व्यवस्था नहीं है। ये गरीबी हटाओ प्रोग्राम नहीं है, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम नहीं है। रिजर्वेशन है कि मान सम्मान से जीने के लिए, बराबरी से जीने के लिए एक व्यवस्था की गई है उस समाज के लिए जिस समाज को हजारों साल से दबाकर रखा गया, उसको बराबरी का अवसर देने के लिए इसकी व्यवस्था की गई है। तो आर्थिक आधार पर पूरी तरह से गैर संवैधानिक, गैर कानूनी काम। लेकिन जब वो संसद में पास हुआ कानून, जो बिल पास हुआ, उसके पक्ष में वोट देने वाले कौन थे? हमारे ही समाज के 131 एमपी एससी एसटी के और बाकी ओबीसी के वो लोग थे उनके पक्ष में देने वाले। नहीं तो वो विरोध करते, अगर वो विरोध करते तो किसी हालत में वो कानून नहीं बन सकता था। लेकिन अपने ही समाज की गर्दन कटवाने के लिए उन लोगों ने यह सारा काम किया। और इस समय कौन कौन शामिल है? केवल ये वीसी, रजिस्ट्रार, ये एक नहीं है, ऐसे लोगों की भीड़ है, चारों तरफ भीड़ है। मैं अगर आपको बताऊं, इससे आप समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो आरक्षण है, संविधान में कहीं भी ये नहीं लिखा कि 50% से ज्यादा आरक्षण नहीं हो सकता, कहीं ये व्यवस्था नहीं है संविधान में। लेकिन 50% से ज्यादा आरक्षण नहीं होगा, ये रोक किसने लगाई, ये सीमा किसने निश्चित की? सुप्रीम कोर्ट ने। जब संविधान में कोई चीज नहीं है, सुप्रीम कोर्ट कैसे उस व्यवस्था को कर रहा है? सुप्रीम कोर्ट ने लगाई कि 50% से ज्यादा आरक्षण नहीं हो सकता, और हुआ कैसे? 22.5% यानी 15% एससी का, 7.5% एसटी का, और इसके अलावा ये टोटल हो गया 22.5% और 27% ओबीसी का, कुल मिला के हो गया 49.5%। यानी कि संविधान के विरोध में जाके देश की सबसे बड़ी अदालत ने, जिसका काम था न्याय देना, संविधान को लागू करना, उसी अदालत ने सवर्णों के लिए 50.5% यानी 50.5% आरक्षण पक्का कर लिया। और अब इस सरकार ने, इस मोदी सरकार ने, जो अपने आप को मोदी कहता है, बाबा साहब का फॉलोअर है, बाबा साहब का फॉलोअर क्या है? बाबा साहब के पैर की जूती के बराबर भी नहीं है ये जो आदमी। और इसने ये जो सरकारें आई, इसी सरकार ने 10% आर्थिक आधार पर आरक्षण पक्का कर दिया। किसके लिए? सवर्णों के लिए। सवर्णों में कौन है आप जानते हैं कौन कौन सवर्णों में आते हैं? सीधे सीधे मैं कहता हूं ब्राह्मण, बनिया और क्षत्रिय, ये लोग सवर्णों में आते हैं। इनके लिए 10% वो कर लिया, तो आरक्षण कितना हो गया टोटल? 50.5% वो, और 10% ये 60.5%। और यही कोर्ट है, जब भी लगातार ओबीसी के लिए आरक्षण बढ़ाने की बात आई, उसकी जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण बढ़ाने की बात आई, इसी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 50% से ज्यादा आरक्षण नहीं हो सकता। लेकिन जब खुद सवर्णों को आरक्षण मिला तो सारी सीमाएं खत्म हो गई। और अब आपने देखा कि उसमें जो मुकदमा पड़ा हुआ था, सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया नहीं, आरक्षण जो दिया गया आर्थिक आधार पर वो बिल्कुल ठीक है। तो आप समझ लीजिए कि देश की अदालतों में जब मनुवादी मानसिकता के लोग बैठे हुए हों, देश की सबसे बड़ी अदालत में, उसके नीचे हाई कोर्ट में, और फिर हर जगह उन्होंने अपना आदमी बिठा रखा है, तो आपको न्याय कहां से मिलेगा? कैसे आपके हक सुरक्षित रहेंगे? और नेता आपके पहले ही बिके हुए हैं, मुर्दे हैं वो, गुलाम है वो, जिस पार्टी के हैं उस पार्टी के बंधुआ मजदूर के अलावा दूसरा कोई काम नहीं है उनका। उन्हें सबक सिखाना जरूरी है। मैं प्रोफेसर रतनलाल जी की बात से बिल्कुल सहमत हूं। हमारी लड़ाई चौतरफा है। एक वो लड़ाई है जो हमारे अपने नेता हैं, तथाकथित राजनेता हैं, उनको भी सबक सिखाना जरूरी है और वो सबक हम सिखाएंगे निश्चित रूप से। और इसके अलावा साथियों, जो हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है, जो हमें सबसे बड़ा काम करना है, वो करना है समाज को जगाना है, समाज को इकट्ठा करना है। बदलाव अगर आएगा तो किसी ये जो टटपूंजे नेता हैं, ये जो गुलाम लोग हैं, इनकी वजह से बदलाव नहीं आएगा। बदलाव अगर आएगा जब समाज बदलेगा, जब समाज खड़ा होगा, जब समाज जन आंदोलन करेगा, जब समाज लड़ने के लिए तैयार होगा, मरने के लिए तैयार होगा, तब जाके बदलाव आएगा। तभी बदलाव आता है, अन्यथा बदलाव आता नहीं है। साथियों, हमें उस समाज को शिक्षित करना है, इसलिए हम लगातार बोलते हैं। और धन्यवाद सोशल मीडिया के साथियों का, ये हमारी आवाज लगातार जनता तक पहुंचा रहे हैं। ये जो मुकदमा चल रहा है, आपके सामने बता दी सारी चीजें कि एफआईआर प्रोफेसर रतनलाल के खिलाफ कुछ भी नहीं है, 6 महीने की सजा भी उसमें नहीं है, बावजूद उसके उनका प्रमोशन रोका जा रहा है कि तुम्हारे खिलाफ एफआईआर है। और इसके खिलाफ 467, जिसमें अकेले सीधे कम से कम 10 साल की सजा है, और इसके अलावा 468, 471 और साथ में 120 भी और SC/ST act, सारा सब कुछ लगा हुआ है। इतनी बड़े संगीन अपराध होते हुए भी वो सीट पर बैठी है। तो निश्चित रूप से बचा कौन रहा है? मोदी बचा रहा है। बचा कौन रहा है? अमित शाह बचा रहा है। बचा कौन रहा है? शिक्षा मंत्री बचा रहा है। ये तो टटपूंजी है, इनकी क्या औकात है? ये वीसीपीसी क्या है? ये तो गुलाम है, इनको तो जहां ऊपर से संरक्षण मिला इसलिए अकड़ रहे हैं, अन्यथा इनकी कोई औकात नहीं है। तो इनको बचाने वाले, इनको रखने वाले बहुत लोग हैं, इसलिए हमारी लड़ाई बड़ी है साथियों। सो मैं आप इसके हम माध्यम से, आप लोगों के माध्यम से इस आंदोलन के मंच पर खड़ा होकर मैं समाज के उन लोगों से निवेदन करना चाहूंगा जो जहां भी हैं, इस आंदोलन में आइए। ये लड़ाई डॉक्टर रितु की नहीं है। अगर नौकरी ही लेनी होती तो जिन लोगों ने हटाया है, मुकदमा होने के बाद वो कितनी ही बार डॉक्टर रितु को ऑफर दे चुके हैं। आपको जितनी जिस जगह भी पोस्टिंग चाहिए, जिस यूनिवर्सिटी में, जिस कॉलेज में, जहां आप पोस्टिंग चाहते हैं आपको पोस्टिंग मिलेगी, आपकी तनख्वाह भी ज्यादा होगी, जो सुविधाएं आपको चाहिए वो सारे मिलेंगे। आप ये मुकदमा वापस ले लीजिए। अगर नौकरी ही लेनी होती तो कब का लेके बैठ गई होती, लेकिन नौकरी को लात मारी किस लिए? कि न्याय मिलना चाहिए। न्याय किसको? केवल डॉक्टर रितु को नहीं, न्याय उस समाज को, जिसका वो हिस्सा है, उस समाज का जिसका अपमान किया गया है। और अगर राजधानी में, देश की राजधानी में, दिल्ली यूनिवर्सिटी में अगर समाज को अपमानित किया जा सकता है तो आप समझ सकते हैं कि दूर दराज के इलाकों में क्या स्थिति लोगों की रहेगी, कौन बोल सकता है। यहाँ वो हैं, हम लोग उनके साथ में हैं, वकीलों की पूरी टीम साथ में है, तो वो बोल पा रही हैं। जहां ऐसा नहीं है, आप जरा कल्पना कीजिए कि वहां क्या स्थिति रहेगी, वहां कैसे लोग जीते होंगे, किस तरह से उनके मान सम्मान को कुचला जाता रहा होगा। ये सारी चीजें लगातार चलती हैं साथियों, इसलिए हम सब लोगों को इकट्ठा होकर इस लड़ाई को लड़ना पड़ेगा। तो जितने भी लोग जहां भी हैं, जहां तक मेरी आवाज पहुंच रही है, प्रोफेसर रतनलाल जी की आवाज पहुंच रही है, डॉक्टर रितु की आवाज पहुंच रही है, राजेंद्र गौतम जी की आवाज पहुंच रही है, डीसी कपिल साहब की आवाज पहुंच रही है, और जितने भी साथी यहां बोल कर गए हैं, जितने भी साथी यहां आंदोलन में हैं, जो अपने अपने माध्यम से समाज को जगाने की कोशिश कर रहे हैं, मेरा उन सबसे निवेदन है, लोग आए, इस आंदोलन में आए। ये लड़ाई समाज की लड़ाई है साथियों, और अगर हम घरों में बैठे रहे तो हमारी हालत कितनी बुरी होगी आप इसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं। अभी तो केवल संविधान को बदलने की बात हो रही है, जबकि संविधान की बहुत सी चीजें डॉक्टर प्रोफेसर रतनलाल जी ने आपको बता दिया बदली जा चुकी हैं, लगातार बदल रहे हैं वो सारे। ये 10% आरक्षण जो दिया गया, ये संविधान के विरोध में ही तो दिया गया है। क्या देश की सरकार जो संविधान के नीति निर्देशक सिद्धांतों में बात कही गई है कि कल्याणकारी राज्य की स्थापना करें, सरकार ने की क्या कल्याणकारी राज्य की स्थापना? क्या होता है कल्याणकारी राज्य? कल्याणकारी राज्य होता है कि देश के सभी नागरिकों को शिक्षा मिले, रोजगार मिले, रोजी रोटी के साधन मिले, इसके अलावा उन्हें स्वास्थ्य सुविधाएं मिले, उन्हें सुरक्षा मिले, महिलाओं की स्थिति बेहतर करने के लिए उन्हें हर तरह का प्रोटेक्शन मिले, उन्हें सुरक्षा मिले, ये सारी चीजें, मजदूरों को उनका हक मिले, किसानों को उनका हक मिले, ये सारी चीजें क्या सरकार ने की? नहीं की। और लगातार सरकार इन सब चीजों को खत्म करती जा रही है। मोदी को तो ध्यान भी नहीं है कि कभी उसने कहा था कि 2022 तक वो किसानों की आय दुगनी करेगा। कहां गया उसका वादा? याद है उसे क्या? 2022 तक दुगने की तो बात ही छोड़िए, आज की तारीख में जो स्थिति है उसमें उनकी आय 35 से 40% कम हो गई है। तो सरकार से हम उम्मीद करें, कोई सरकार नहीं करेगी। सरकार हमेशा जब करती है जब सड़क पर आंदोलन होता है, देश के लोग खड़े हो जाते हैं और स्थिति बद से बदतर होती जाती है, तब सरकार खड़ी होती है, तब सरकार सोचती है। तो साथियों, मैं फिर से यही अपील करूंगा समाज के लोगों से, दिल्ली यूनिवर्सिटी के जितने भी प्रोफेसर्स हैं, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, यहां पर जितने भी हमारे वकील साथी, हम भी उनसे लगातार निवेदन करेंगे, जो रिटायर्ड लोग हैं, जो घरों में बैठे हैं, इसके अलावा सामाजिक संगठन हैं, सामाजिक संगठनों के कार्यकर्ता हैं, राजनीतिक सोच वाले लोग हैं, ये सारे के सारे इस आंदोलन में तन मन धन हर तरह का सहयोग दें, क्योंकि एक का आंदोलन नहीं है, ये आंदोलन हम सबका है, ये समाज की लड़ाई है, और समाज की लड़ाई अगर हम हार गए तो फिर कुछ बचेगा नहीं।